अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो आपको उपर आई आइगन पर मिल जाएगा आज हम गर में पल्ले बच्चे के ग्रोथ को, बच्चे की साइस को, कुछ फ्रूट्स, सीर्स और वेजिटेबल की हेल्ट से जानेंगे जिससे आप तुरंग यह पता कर सके कि अब आपका बेबी कितना बड़ा हो गया है तो आईए आज की वीडियो को स्टार्ट करते है प्रिगनेंसी के फॉर्थ वीक में बेबी पॉपी सीट के बराबर में खसकस के बराबर हो जाता है इस समय बेबी की साइस 3 mm से भी कम होती है पांशवे वीक में बेबी तिल के बीच के बराबर हो जाता और इस समय गर इसके लेंद के बात करे तो लगबग 1.3 इंच के बराबर होता है छटी वीक में बेबी दाल के एक दाने के लगबग बराबर हो जाता और इस समय इसकी हाइट 0.25 इंच के बराबर होती है साथमे वीक तक बेबी मट्र के एक दाने या वाइट चने के दाने के बराबर हो जाता और अगर लेंद की बात करें तो इस समय बेबी का लेंद लगबग 13.18 mm की बराबर होता है आठमे वीक तक बच्चा एक राजमा के साइट जितना हो जाता लगबग 1.5 इंच का लंबा हो जाता हो दसवे वीक तक बच्चा एक कीलू की अकार का हो जाता और इस समय बच्चे की लेंद लगबग 1.25 इंच होता है प्रेगनेंसे के 11 वीक में बच्चा एक फिक के बराबर मिस अंजीर के बराबर हो जाता और इस समय बच्चे का लेंध लगबग 1.61 इंच के अराउंड होता है प्रेगनेंसी के 12 विक तक बच्चा एक small lemon मिस छोटे नीबू की अकार का हो जाता और इसमें बच्चे की जो length होती है वो 2.13 इंच के around होती है प्रेगनेंसी के 13 विक तक बच्चा एक मटर जितना लंबा हो गया होता है और अगर बच्चे की length की बात करें तो इसमें बच्चे की length 2.19 इंच के around होती है प्रेगनेंसी के 14 विक तक बच्चा एक medium lemon के size का हो जाता और इसमें बच्चे की length लगबग 3.9 इंच के around होता है Pregnancy के 15 week तक बच्चा एक normal apple जितना हुया होता है और बच्चे की length लगबग 4 inch के around होती है 16 week में बच्चा एक avocado की size का हो जाता और बच्चे की length लगबग 4.5 inch के around होती है Pregnancy के 17 week तक बच्चा लगबग एक peer की size का हो जाता और बच्चे की length 5.12 inch के around होता है प्रेगनेंसी के 18 विग तक बच्चा एक स्वीट पुटाटो की जितना हो जाता और अगर बच्चे की लेंद की बात करें तो इस समय बच्चे की लेंद 5.5 इंच के अराउंड होता है Pregnancy के 19 विक तक बच्चा एक small mango की size का हो जाता और बच्चे की जो length होती वो लगबग 6 inch के around होता है Pregnancy के 28 विक तक बच्चे की size एक banana जितनी हो जाती है और बच्चे की length 10.5 inch के around होता है Pregnancy के 21 विक तक बच्चा एक normal carrot के size का हो जाता और बच्चे की लेंद 10.58 इंच के अराउंड होता है 22 वीक तक बच्चा एक नॉर्मल पपाया के साइज जितना हो जाता और बच्चे की लेंद लगबग 11 इंच के अराउंड होता है प्रेगनेंसी के 23 वीक में बच्चा एक नॉर्मल मैंगो के साइज का हो जाता और बच्चे की लेंद लगबग 11.4 इंच के अराउंड होता है प्रेग्नेंसी के 24 वीक में बच्चा एक नॉर्मल कॉन के साइथ का हो जाता है 25 वीक में बच्चा एक स्क्राइस के बराबर हो जाता और बच्छे की जो लेंद होती हुए 13.6. इंच के अरॉंड होती है 26 वीग में बच्चा एक normal spring onion जतना लम्बा हो जाता और बच्ची की लेंद लगबख 14. प्रेंडेन क 20 वीग तक बच्चा इक normal curly flower जतना बढ़ा हो गया होता और बच्चे की लेंद लगबग 14.4 इंच के अराउंड होती है 28 विग तक बच्चा एक बिग ब्रिंजल जितना हो जाता है और बच्चे की लेंद लगबग 15 इंच के अराउंड होती है Pregnancy के 29 विग तक बच्चा एक नॉर्मल पंकीन जितना बड़ा हो गया होता है के बराबर हो गया हो तो इसमें बच्ची की लेंद शिक्सित पॉंट इंज지 के अरॉंड होती है 32 वीक में बच्चे का वेट एक बड़े कली फ्लावर के वेट जितना हो गया होता और बच्चे के गल लेंद की बात करें तो इसमें बच्चे की लेंद 16.7 इंच के अराउंड होता है 33 वीक में बच्चे का वेट एक पाइन एपल के वेट जितना हो गया होता और बच्ची के गल लेंद की बात करें तो इस समय बेबी की लेंद 17.2 इंच के अराउंड होता है जब बात आती प्रेगनेंसी के 34 वीक की तो इस समय बच्चा मस्क मेलन जितना हो गया होता 36 week में बच्चा एक बड़े lemon के अकाल का हो जाता और बच्चे की length 18.6 inch के around होता है 37 week में बच्चा इस्पिनाश लीड या पालक की पत्यों जितना बड़ा हो गया होता और बच्चे की length लबग 19 inch के around होती है 37 week में बच्चे का वेट एक बड़े watermelon के वेट जितना हो गया होता और बच्चे की length लबग 19.5 inch के around होता है अब बात आती है प्रेग्नेंसी के last week की miss 40th week की इसमें बच्चा एक jackfruit के वेट जितना हो गया होता अगर बच्चे की length की बात करें तो बच्चे की length 20.2 inch के around होता है दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक बटन पर क्लिक करना मत भूलेगा अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी कीजे इस वीडियो से लेटर को और क्वेरी हो तो आप कमेंट भी कर सकते है परेंटिंग केर पर अपने विजिट किया तो आप सब्सक्राइब कीजिए जिसे नए आनेवल वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल जाए में साथ अब तक बने रहने के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू सो मच बाबाए हम दो सकते हैं